दोस्तों, उन दिनों हिंदू देवता व अप्सराएं पृथ्वी लोक में आते जाते रहते थे। बस्ती मंडल में हिमालय का जंगल दूर दूर तक फैला हुआ करता था, जहां ऋषियों व मुनियों के आश्रम हुआ करते थे। आबादी बहुत ही कम थी। आश्रमों के आसपास सभी हिंसक पशु पक्षी हिंसक वृत्ति और वैर भाव भूल कर एक साथ रहते थे। परमपिता ब्रह्मा के मानस पुत्र महर्षि कश्यप थे। उनके पुत्र महर्षि विभांडक थे। वे उच्च कोटि के सिद्ध संत थे। पूरे आर्यवर्त में उनको बड़े श्रद्धा व सम्मान की दृष्टि से देखा जाता था। उनके तप से देवतागण भयभीत हो गए थे। इंद्र को अपना सिंहासन डगमगाता हुआ दिखाई दिया था। महर्षि की तपस्या भंग करने के लिए उन्होंने अपने प्रिय अप्सरा उर्वशी को भेजा था, जिसकी प्रेम पास में पड़कर महर्षि का तप खंडित हुआ और दोनों के संयोग से बालक श्रृंगी का जन्म हुआ। पुराणों में श्रृंगी को इन दोनों का संतान कहा गया है। बालक के मस्तक पर एक सींग था, अतः उनका नाम श्रृंगी पड़ा। बालक को जन्म देने के बाद अप्सरा उर्वशी का काम पूरा हो गया और वह स्वर्ग लोक वापस लौट गई। इस धोखे से विभांडक ऋषि इतने आहत हुए कि उन्हें नारी जाति से ही घृणा हो गई। वे क्रोधित रहने लगे तथा लोग उनके श्राप से बहुत डरने लगे थे। उन्होंने अपने पुत्र को माँ बाप तथा गुरु तीनों का प्यार दिया और तीनों की कमी पूरी की। उस आश्रम में किसी भी नारी का प्रवेश वर्जित था। वे अपने पूरे मनोयोग से बालक का पालन पोषण किए थे। बालक अपने पिता के अलावा अन्य किसी को जानता तक नहीं था। सांसारिक वृत्तियों से मुक्त यह आश्रम साक्षात स्वर्ग सा लगता था। शक्ति और रूप अपनी अप्रत्याशित मंडनहीन ताजगी से बालक श्रृंगी को अभिसंचित कर रहे थे। यह आश्रम मनोरमा, जिसे सरस्वती भी कहा जाता था, के तट पर स्थित था। एक अन्य जनश्रुति कथा के अनुसार फ्रेंड्स, एक बार महर्षि विभांडक इंद्र के प्रिय अप्सरा उर्वशी को देखते ही उस पर मोहित हो गए तथा नदी में स्नान करते समय उनका वीर्यपात हुआ। एक सपित देवकन्या मृगी के रूप में वहां विचरण कर रही थी। उसने जल के साथ वीर्य को ग्रहण कर लिया। इससे एक बालक का जन्म हुआ। उसके सिर पर सींग उगे हुए थे। उस विचित्र बालक को जन्म देकर वह मृगी साप मुक्त होकर स्वर्गलोक चली गई। उस आश्रम में कोई तामसी वृत्ति नहीं पाई जाती थी। महर्षि विभांडक तथा बालक श्रृंगी का आश्रम अंग देश से लगा हुआ था। देवताओं के छल से आहत महर्षि विभांडक तप और क्रोध करने लगे थे, जिसके कारण उन दिनों वहां भयंकर सूखा पड़ा था। अंग के राजा रोमपाद, जिन्हें चित्ररथ भी कहा जाता है, उन्होंने अपने मंत्रियों व पुरोहितों से मंत्रणा किया। ऋषि श्रृंगी ने अपने पिता विभांडक से भी अधिक तेजवान एवं प्रतिभावान बन गए। उनकी ख्याति दिग दिगंतर तक फैल गई थी। अंगराज को सलाह दिया गया कि महर्षि श्रृंगी को अंग देश में लाने पर ही अंग देश का अकाल खत्म होगा। एक बार महर्षि विभांडक कहीं बाहर गए थे। अवसर की तलाश में अंगराज थे। उन्होंने श्रृंगी ऋषि को रिझाने के लिए देवदासियों तथा सुंदरियों का सहारा लिया और उन्हें वहां भेज दिया।
उनके लिए गुप्त रूप में आश्रम के पास एक शिविर भी लगवा दिया गया था। त्वरित गति से उस आश्रम में सुंदरियों ने तरह तरह के हाव भाव से श्रृंगी ऋषि को रिझाने लगी। उन्हें तरह तरह के खान पान तथा पकवान उपलब्ध कराए गए। श्रृंगी इन सुंदरियों के गिरफ्त में आ चुके थे। महर्षि विभांडक के आने के पहले वे सुंदरियां वहां से पलायन कर चुकी थी। श्रृंगी अब चंचल मन वाले हो गए थे। पिता के कहीं बाहर जाते ही वह छिपकर उन सुंदरियों के शिविर में स्वयं पहुंच जाते थे। सुंदरियों ने श्रृंगी को अपने साथ अंग देश लेकर आने में सफल हुई। वहां उनका बड़े हर्ष और उल्लास से स्वागत किया गया। श्रृंगी ऋषि के पहुंचते ही अंग देश में वर्षा होने लगी। सभी लोग अति आनंदित हुए। अपने आश्रम में श्रृंगी को ना पाकर महर्षि विभांडक को आश्चर्य हुआ। उन्होंने अपने योग के बल पर सब जानकारी प्राप्त कर लिया। अपने पुत्र को वापस लाने तथा अंग देश के राजा को दंड देने के लिए महर्षि विभांडक अपने आश्रम से अंग देश के लिए निकल पड़े। अंग देश के राजा रोमपाद तथा दशरथ दोनों मित्र थे। महर्षि विभांडक के श्राप से बचने के लिए रोमपाद ने राजा दशरथ की कन्या Shanta को अपनी पोष्या पुत्री का दर्जा प्रदान करते हुए जल्दी ही श्रृंगी ऋषि से उनकी शादी करा दिया। महर्षि विभांडक को देखकर एक योजना के तहत अंग देश के वासियों ने जोर जोर से शोर मचाना शुरू किया कि इस देश के राजा महर्षि श्रृंगी ऋषि हैं। पुत्र को पुत्र वधु के साथ देखने पर महर्षि विभांडक का क्रोध दूर हो गया और उन्होंने अपना विचार बदलते हुए पर वधु के साथ राजा रोमपाद को भी आशीर्वाद दिया। पुत्र व पुत्र वधु को साथ लेकर महर्षि विभांडक अपने आश्रम लौट आए और शांति पूर्वक वहां रहने लगे। अयोध्या के राजा दशरथ के कोई संतान नहीं हो रही थी। उन्होंने अपनी चिंता महर्षि वशिष्ठ से कह सुनाई। महर्षि वशिष्ठ ने श्रृंगी ऋषि के द्वारा अश्वमेघ तथा पुत्र कामेष्टि यज्ञ करवाने का सुझाव दिया। दशरथ फिर नंगे पैर श्रृंगी ऋषि के आश्रम में गए थे। तरह तरह से उन्होंने महर्षि श्रृंगी की वंदना की। ऋषि को उन पर तरस आ गया। महर्षि वशिष्ठ की सलाह को मानते हुए वह यज्ञ का पुरोहित बनने को तैयार हो गए। उन्होंने एक यज्ञ कुंड का निर्माण कराया। इस स्थान को मुखौड़ा कहा जाता है। दोस्तों, बाद में ऋषि श्रृंगी के ही पुत्र कामेष्टि यज्ञ के करवाने के बाद राजा दशरथ के यहाँ भगवान श्री राम और उनके तीन भाई लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न जन्म लिए थे। तो दोस्तों, यह थी जानकारी ऋषि श्रृंगी के बारे में कि वे कौन थे, उनके पिता कौन थे और उनकी शादी किन से हुई थी। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलिएगा। और दोस्तों, ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल Gyan Manthan को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।